चलो एक क्वेश्चन करते हैं। The question is let d2y by dx2 plus 2x upon 1 plus x square into dy by dx plus y upon 1 plus x square is equals to 0। ये ठीक है, ये एक इक्वेशन दे रखा है। This is called differential equation. Differential equation क्यों? क्योंकि इसमें डेरिवेटिव भी इन्वॉल्व है, एक्स और वाई भी इन्वॉल्व है। तो और किसी भी इक्वेशन में ऐसे करके लिखा हो जिसमें डेरिवेटिव्स इन्वॉल्व हो तो that is called differential equation. And उसने क्या बोला, x is equal to tan theta, then prove that this expression. ये दूसरा, this equation sorry, ये दूसरा डिफरेंशियल इक्वेशन आ गया। ठीक है, अब क्या है, तुम इसको ऐसे देखो, इफेक्टिवली हमें यहाँ से यहाँ तक जाना है और ये इंफॉर्मेशन यूज करना है। तो इवन if मेरे को समझ में नहीं आया ना क्या अभी क्या सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करना है, कैसे पहुंचे, तो सिंपल ऑब्जर्वेशन तुम क्या कर सकते हो कि जो ओरिजिनल इक्वेशन दे रखी है इस इक्वेशन से ये इक्वेशन चाहिए, क्योंकि यहीं से यहाँ तक आना होगा, और क्या है, इक्वेशन के बदले इक्वेशन ही आ सकता है। जो ओरिजिनल इक्वेशन दे रखा है उसमें एक्स और वाई वेरिएबल है, ठीक है, और जो इक्वेशन प्रूव करना है उसमें थीटा एंड वाई वेरिएबल है। ठीक है, तो as a layman even if you are not getting के सॉल्व कैसे करना है, सिंपली तुम्हें ये पता है कि करना क्या है। ठीक है, ऑफ कोर्स क्या करना है, मेरे को एक्स एलिमिनेट करना है। फर्स्ट इक्वेशन ये जो दे रखा है इसमें से एक्स को हटा के थीटा इंट्रोड्यूस करना है। ठीक है, तो उसका मतलब क्या है कि जहां जहां पे सीधा सीधा एक्स लिखा हुआ है, जो रिजल्टिंग इक्वेशन है उसमें तो वाई तो चाहिए मेरे को, तो वाई को तो हम छेड़ेंगे नहीं। जहां जहां पे एक्स लिखा है, जैसे यहाँ लिखा है टू एक्स में यहाँ पे एक्स लिखा है, वन प्लस एक्स स्क्वायर में यहाँ पे एक्स लिखा है, ऐसे यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर में एक्स लिखा है, इन सब एक्स की जगह पे तो टेन थीटा रख दिया। ठीक है, फिर dy by D x में ये जो y का डिफरेंशियल कोफिशिएंट लिखा है x के रिस्पेक्ट में, ये भी हमें y का डिफरेंशियल कोफिशिएंट चाहिए थीटा के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो यहाँ पे भी थीटा कन्वर्ट करेंगे, और थीटा में कन्वर्ट किससे करेंगे, इस इस रिलेशन के हेल्प से। तो सबसे पहले तो हमने ऐसे लिखा x is equal to tan theta. ठीक है, इसको हमने क्या किया, थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया, तो आ जाएगा d x upon d theta is equal to tan theta. Tan theta को थीटा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, तो सीधा सीधा आ जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, और कुछ फालतू तो आएगा नहीं। ठीक है, अगर ये मान लिया टेन जेड होता, उसको अगर हम थीटा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते, मतलब अगर तुमसे बोला ना कि टेन जेड है उसको डिफरेंशिएट करो थीटा के रेस्पेक्ट में, तो क्या करेंगे, पहले तो हमने टेन जेड को डिफरेंशिएट कर लिया जेड के रेस्पेक्ट में, बोला तो उसने थीटा के रेस्पेक्ट में, बट हमने क्या कर लिया चेन रूल से पहले जेड के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर लिया और फिर नए वेरिएबल जेड को डिफरेंशिएट कर दिया थीटा के रेस्पेक्ट में, तब ये आंसर आएगा। बट यहाँ पे ऐसा नहीं, यहाँ पे ये भी टेन थीटा है, और <coughs> डिफ्रेंशिएट भी हमें थीटा के रेस्पेक्ट में ही करना है, ठीक है। तो ये आ गया, तो dx over d theta कितना आ गया, सेक स्क्वायर थीटा। अब इस इक्वेशन के एक एक टर्म पे आए तो जहां पे x होगा वहां तो tan theta रख दिया जाएगा, जहां dy by D x होगा, अब इसको हमने किया dy by D x, मतलब ये जो dy by D x है ये कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो dy by D x को कैसे कन्वर्ट करें, इस x के लिए थीटा चाहिए, तो फिर वही चेन रूल, इसने बोला कि y को डिफ्रेंशिएट करो x के रेस्पेक्ट में, तो हमने क्या किया, y को डिफ्रेंशिएट कर लिया एक नए वेरिएबल थीटा के रेस्पेक्ट में, बस फिर साथ में क्या किया, नए वेरिएबल थीटा को रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट कर दिया पुराने वेरिएबल x के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो dy by d theta ये तो हमें रिजल्टिंग इक्वेशन में चाहिए होगा, क्योंकि रिजल्टिंग इक्वेशन में y और थीटा आ सकते हैं। D theta over d x ये नहीं चाहिए क्योंकि इसमें x आ रहा है, तो वो यहां से दिख रहा है, ये d x over d theta लिखा है, ये d theta upon d x लिखा है। तो फर्स्ट डेरिवेटिव तो सिंपली क्या होता है, एक दूसरे का रेसिप्रोकल होता है। तो अगर d x over d theta sec square theta है तो d theta over d x कितना हो जाएगा, one upon sec square theta, ठीक है, which is nothing but cos square theta into dy by d theta, ठीक है। ये ऐसा करने से क्या हो गया, वापस इस इक्वेशन पे आ गए, ये कन्वर्ट हो जाएगा, ये तो एनीवेज x है, अब इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा d two y by d x two, second derivative मतलब d two y by d x two, मतलब फर्स्ट डेरिवेटिव का डेरिवेटिव, ठीक है। फर्स्ट डेरिवेटिव तो हम इतना कर चुके हैं, तो ये उठा के हमने यहाँ ला दिया, यहाँ ला के रख दिया, d d x of cos square theta into d y by d theta, ठीक है। ये तो सब सही है क्योंकि ये with respect to with respect to theta है, ये भी थीटा के टर्म्स में लिखा हुआ है, बट ये सही नहीं है, ये तो एक्स के टर्म्स में लिखा हुआ है, इसको हटाना है। तो उसको हटाने के लिए हमने क्या किया, अगर ये ब्रैकेट के अंदर जेड लिखा है तो ये एक्सप्रेशन क्या बोला है कि जेड को डिफ्रेंशिएट करो एक्स के रिस्पेक्ट में। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि पहले जेड को हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया थीटा के रिस्पेक्ट में, यहाँ पे जेड लिखा है, जेड मतलब यहाँ लिखा है cos square theta into d y by d theta, ये जेड हो गया। तो पहले तो हमने हमें जेड को डिफ्रेंशिएट करना था एक्स के रिस्पेक्ट में, तो हमने क्या किया, जेड को डिफ्रेंशिएट किया थीटा के रिस्पेक्ट में, नए वेरिएबल थीटा के रिस्पेक्ट में, और फिर नए वेरिएबल थीटा को डिफ्रेंशिएट कर दिया ओल्ड वेरिएबल एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। और जैसा हमने यहाँ पे क्या यहाँ पे किया था कि d theta over d x की वैल्यू कितना है, one upon sec square theta, तो वो फिर लिख सकते हैं इसको, this is equal to d d theta of Cos square theta into d y by d theta, ये तो अलग हो गया, और इसकी जगह पे आ गया one upon sec square theta. ठीक है, अब सिंप्लीफाई करने के लिए अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लिया। इसने क्या बोला कि इस एक्सप्रेशन को थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर लिया, and this expression product of two function, एक कॉस स्क्वायर थीटा और एक d y by d theta. तो पहले तो हमने कॉस स्क्वायर थीटा को डिफ्रेंशिएट किया, तो अगर कॉस स्क्वायर थीटा को डिफ्रेंशिएट किया तो कितना आ जाएगा, two cos theta into minus sine theta, ठीक है, ये आ जाएगा, into second function d y by d theta as it is plus product rule लगा रहे हैं, पहले इसको डिफ्रेंशिएट किया तो कॉस थीटा का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, तो एक्स स्क्वायर की तरह डिफ्रेंशिएट होगा, तो वहां से तो ये आ गया टू एक्स। ठीक है, फिर अंदर गए, ब्रैकेट के अंदर गए, कॉस थीटा का होल स्क्वायर लिखा था तो ब्रैकेट के अंदर कॉस थीटा लिखा, फिर इसको डिफ्रेंशिएट किया तो माइनस साइन थीटा आ गया, ये आ गया। D y by d theta second function है उसको एज इट इज लिखा। फिर हमने क्या किया, first function cos square theta को एज इट इज लिखा into d y by d theta को डिफ्रेंशिएट किया, तो d phi d y by d theta तो फर्स्ट डेरिवेटिव है, वो भी थीटा के रेस्पेक्ट में, उसको हमने एक बार और डिफ्रेंशिएट किया थीटा के रेस्पेक्ट में, तो that will become second derivative d two y by d theta two, ये हो जाएगा। ठीक है, I hope you are with me so far. ठीक है, कुछ भी नहीं, प्रोडक्ट रूल लगा रहे हैं, तो पहले कॉस स्क्वायर थीटा को डिफ्रेंशिएट किया, ये आ गया, second function d y by d theta as it is आ गया। दूसरे में क्या होगा, d y by d theta differentiate होगा थीटा के रेस्पेक्ट में, तो अगर d y by d theta मतलब अगर नीचे थीटा है और उसको एक बार और थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो जो फर्स्ट डेरिवेटिव है वो सेकंड डेरिवेटिव बन जाएगा, तो ये लिख दिया हमने सेकंड, और इनटू साथ में क्या लिखा है, one upon sec square theta, उसको लिख लिया कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ से। ठीक है, अब ऐसा करने से हमने क्या किया, ऐसा करने से क्या हो गया कि जितने भी इंडिविजुअल टर्म्स लिखे हैं, सॉरी कहाँ पहुंच गए, ये था, जितने भी इंडिविजुअल टर्म्स लिखे हैं वो सब हमने लिख लिए। ठीक है, तो चलो अब शुरू हो जाते हैं। इक्वेशन क्या है, d two y by d x two plus two x upon one plus x square into d y by d x plus y upon one plus x square is equal to zero. यही था शायद, y upon one plus x square two x, हाँ बिल्कुल।
अब इसमें क्या किया? किया सब्सटीट्यूट करना शुरू। तो d two y by d x two की जगह तो ये पूरा एक्सप्रेशन आ जाएगा। ठीक है, ये एक्सप्रेशन कितना हो गया? ये एक्सप्रेशन कितना हो गया? ये हो गया two cos cube theta into minus sine theta into d y by d theta plus cos four theta into d two y by d theta square. ये तो केवल पहला टर्म आया, फिर प्लस दूसरा टर्म यह रहेगा two tan theta upon one plus tan square theta, ठीक है, into d y by d x. तो d y by d x क्या था? ये था cos square theta d y by d theta. ये हो गया cos square theta into d y by d theta. ऐसा करने से सेकेंड टर्म लिखा गया, ठीक है, प्लस थर्ड टर्म, वाई का तो कुछ नहीं करना, उसको तो ऐसे लिखा रहने दिया, divided by one plus x square, तो one plus tan square theta equals to zero. ये ये वन प्लस टेन स्क्वायर कितना हो जाएगा? सेक स्क्वायर। तो ये सेक स्क्वायर और ये मिलकर कितना हो जाएगा? Cos theta raise to four हो जाएगा। सेक स्क्वायर को ऊपर ले जाओगे तो cos theta raise to four आ जाएगा। टेन थीटा हो जाएगा साइन अपॉन कॉस, तो एक साइन आ गया, एक अपॉन कॉस आ गया, और ये cos theta raise to four है, तो उस फोर से कैंसिल करोगे तो ये कितना बन जाएगा? यहाँ पे टू साइन थीटा बचेगा and cos theta raise to power cube बचेगा, एक d y by d theta. तो ये टर्म भी एग्जैक्टली वही है, टू कॉस क्यूब है माइनस साइन थीटा है d y by d theta है। तो इस टर्म में और इस टर्म में क्या अंतर है? बस ये अंतर है कि एक प्लस साइन के साथ है और एक माइनस साइन के साथ है। तो ये पूरा और ये पूरा कैंसिल हो गया, ठीक है। ये वन प्लस टेन स्क्वायर कितना हो गया? सेक स्क्वायर, उसको ऊपर लगे तो कितना हो गया? कॉस स्क्वायर। ये कितना है? Cos raise to power four, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। मतलब पहले तो चलो ऐसे लिख दिया, cos four theta into d two y by d theta square plus cos square theta into y is equal to zero, ये आ गया। तो यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा निकाल निकाल सकते हैं, हटा दिया उसको, तो फिर this will become cos square theta into d two y by d theta square plus y equals to zero, ये आ गया, if we are not mistaken. सही है, परफेक्ट है, ये आ गया। और हमें प्रूव क्या करना था? जो प्रूव करना था वो ये था, d two y by d theta square plus y is equals to zero. तो इस बात का मतलब क्या निकला? इस बात का मतलब ये निकला कि क्वेश्चन गलत है। क्वेश्चन गलत है मतलब गलत लिखा गया, तो कोई बात नहीं, हमने क्वेश्चन सही कर दिया जाके।
कि ये प्रूव कर लो। ठीक है, चीटिंग है बट कोई बात नहीं, समझ में आता है। ओरिजिनल क्वेश्चन ये होना चाहिए तभी प्रूव होगा। देन प्रूव दैट दिस, और अब आके हमने यहाँ बोल दिया हेंस प्रूव्ड। ठीक है, आई होप ये जो स्टेप्स बीच में लिखा है थोड़े बड़े बड़े स्टेप हैं बट समझ में आ गया होगा आई होप। ठीक है।